हमारे साथ हैं राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के प्रवक्ता संजय सराफ।
आप बैठे ना फिर।
अभी लोक जनशक्ति पार्टी ने, राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी ने ऐलान किया है कि वो उनके जितने सांसद हैं वो चुनाव लड़ेंगे। हालांकि NDA में उनको कोई सीटें नहीं दी गई हैं। संजय जी, ये बताइए कि आप ऐलान तो कर रहे हैं कि लड़ेंगे चुनाव, किस तरफ से लड़ेंगे? NDA से तो अच्छी खबर नहीं आई आपके लिए,
नहीं, ठीक है ना, अभी तक तो कोई सूची आई नहीं। जब तक कोई सूची ओपनली नहीं आती है तब तक हम लोग वेट करेंगे। बाकी तो ऑप्शन ओपन है, जहां पर हमें कंफर्ट लेवल आ जाएगा, जहां पर हमें लगेगा कि हम उनको समर्थन दे रहे हैं, हमारे वोट उनको शेयर हो रहे हैं, उनके वोट हमारे पास आ रहे हैं, तो नेचुरली हम लोग लड़ेंगे।
तो आप औपचारिक ऐलान का इंतजार कर रहे हैं?
ऑफ कोर्स, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष पिछले 45-46 साल से हाजीपुर में काम कर रहे हैं, पूरे Bihar में। Bihar प्रदेश आपको भी पता है, Bihar प्रदेश के अध्यक्ष थे 40 साल से, तो उनको हर ब्लॉक का पता है। ये मेरे को समझ नहीं आ रहा है कि जो जल्दबाजी में भाजपा ने डिसीजन अगर ले लिया, कम से कम उनका जो एक्सपीरियंस था उसी को तो यूटिलाइज कर लेते। जो पिछली बार भी 6 सीटें आई है, वो किसी जिसको आज उन्होंने दी है 5 सीटें, जो बोलने के हिसाब सोर्सेज के हिसाब, उसका कोई उसमें योगदान नहीं है। वो योगदान भी या हमारे पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय पुष्प माननीय रामविलास पासवान जी का है या पशुपति पारस जी का है, जो ज़मीन पर बैठे हैं, जिनको सबका संज्ञान है और सबके बारे में पता है। तो इसलिए यहाँ पर उनकी गलतफहमी जो है वो इलेक्शन के बाद पता लग
लेकिन ये तय है कि आपके सभी सांसद चुनाव लड़ेंगे, अपने उसी सीट से लड़ेंगे,
कन्फर्मली सेम सीटों से लड़ेंगे जहां से वो सिटिंग एमपीज थे और सेम सिटिंग एमपीज इलेक्शन लड़ेंगे।
मतलब हाजीपुर पर पशुपति पारस की लड़ाई Chirag पासवान से होगी।
अब वहां से कौन लड़ेगा, यहां से तो हमें नहीं, वहां से हमें अभी क्यों अभी पूरा क्लियर तो आया नहीं कौन कहां से। हाजीपुर से पारस जी लड़ेंगे, दैट इज कंफर्म.
एक आखिरी सवाल, क्या आपको लगता है कि जिस जल्दबाजी की आप बात कर रहे थे कि आप लोगों के साथ इस तरह से करके ठीक किया बीजेपी ने, या जैसा पारस जी कर रहे थे न्याय नहीं हुआ?
ऑफ कोर्स अन्याय हुआ, पूरा अन्याय हुआ। गठबंधन में हम लोग 2000 पहले से है, जब रामविलास जी थे हमारे स्वर्गवासी नेता, हमने गठबंधन में देखा है कितनी बैठकें होती है, कितनी बार बात की जा बातचीत की जाती है और उसके बाद में जब फाइनल होता है सभी पार्टीज़ को आपस में बिठाया जाता है। ऐसा नहीं होता है, एक से आप बातचीत कर रहे हैं जिसके पास संसद पांच पांच संसद है उसको आप पूछ ही नहीं रहे हैं, और उसके बाद जिसके साथ बातचीत करें उसी एक के साथ फाइनल कर रहे हैं। ऐसा तो हमें नहीं आ रहा है कि इस टाइप का भी गठबंधन होता है। भाजपा में सीनियर नेतृत्व है और हम लोग सबकी दिल से कदर कर देते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी है, होम मिनिस्टर साहब है, नड्डा जी है। हमें नहीं समझ आ रहा है कि ये गैप और कम्युनिकेशन गैप कहाँ पर इतनी बड़ी हो गई, जहाँ पर एक साइड से माननीय प्रधानमंत्री जी भी पशुपति पारस जी की शराफत, sincerity, honesty, integrity towards towards nation, towards Bhajpa, towards NDA घटक दल कितनी सिंसियरिटी से उनकी बात करते थे। तो आज ऐसा क्या हुआ कि इनसे पूछा ही नहीं जाता, इनका फ़ोन नहीं पिक किया जाता है। पार्टी के माध्यम से चारों पांचों बार फ़ोन गया कि हमसे बात तो करे, चर्चा तो करे, पता तो लगे क्या दिक्कत है। अगर इनका फीडबैक है ग्राउंड जीरो का, अगर कोई सर्वे है कि भाई वो सर्वे देखा जाए, भाई हमने भी अपना सर्वे करवाया, हमें भी अपने सर्वे में और कुछ दिख रहा है, तो इसलिए हम लोग।
एक आखिरी सवाल, पारस जी ने कहा कि बीजेपी से चाहते हैं कि पुनर्विचार करे पार्टी अपने इस फैसले पर। क्या आप फिर से बीजेपी के नेताओं से बातचीत करने की कोशिश करेंगे या अभी कोई बातचीत चल रही है?
देखिए, जब तक कोई लिस्ट बाहर नहीं आता है, हमें लगता है कि बीजेपी पुनर्विचार करेगी, क्योंकि बीजेपी को अगर कोई ये कहता है कि मैं ब्रांड हूँ, मेरा कोई गठबंधन किसी के साथ नहीं है, मेरी Bihar की जनता के साथ गठबंधन है, अगर वो आके आ रहा है बोलता है देखो मेरी बार्गेनिंग की वजह से ऐसा हुआ, तो भाजपा किसी की बार्गेनिंग नहीं मानती है। हम लोग इसीलिए आपके माध्यम से भी गुजारिश करना चाहते हैं उनको कि एक बार पुनर्विचार कर ले।
अभी लेकिन बातचीत बंद है आप लोगों की बीजेपी के नेताओं से।
हमारी तो दो तीन दिन से कोई बातचीत नहीं है, हम लोगों ने मैसेज रखी है, वहाँ से कोई बातचीत नहीं है। Thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया। तो जाहिर तौर पर राष्ट्रीय जो लोक जनशक्ति पार्टी ये चाहती है कि बीजेपी अपने इस फैसले पर पुनर्विचार करे और उसकी ये शिकायत है कि सीटों के बंटवारे के पहले उनसे कोई बातचीत नहीं की गई और यहाँ तक कि जो फ़ोन किए गए बीजेपी नेताओं के पास उसका भी जवाब तक नहीं दिया गया। नई दिल्ली से कैमरामैन स्टीफन एंटनी के साथ Prashant, NDTV India.